दोस्तों आज आपको बताते हैं मोदी सरकार की ऐसी योजिना जो आपको बना देगी देरी बिजनसमेन इस स्कीम की खास बात ये है कि जितना पैसा देरी उध्योग शुरू करने में लगेगा उसका 90 फीजदी आपको लोन मिलेगा और आपको सिर्फ 10 प्रतिशत पैसा ही अपनी जेव से खर्च करना होगा अत्या दुनिक डेरी उनिट लगाने के लिए 25 लाख रुपे तक का लोन मिल सकता है और इस योजना का फायदा आप कैसे उठा सकते हैं आविदन करने का तरीका क्या है द्याज कितना लगेगा कैसे 35 लाख लोगों को इस योजना से फायदा मिलेगा क्या आप उन 35 लाख में आएंगे इस योजना का A to Z आपको बताएंगे इस वीडियो में नमस्कार मैं हूँ आपके साथ कुमार पावन और आप देख रहे हैं Freedom Farming Hindi Channel दोस्तो सबसे पहले आपको बताते हैं कि इस स्कीम है क्या केंदर सरकार ने Animal Husbandry Infrastructure Fund की घोशना की है और किंदर सरकार ने 15,000 करोड रुपे के पशुपालन बुन्यादी धांचा विकास फंड की स्थापना के ओँ मनजूरी दे दी है दोस्तो इस योजना का मकसद देरी मांस प्रसंसकरण और पशुट चाराज सेंतर में नीजी कारोबारियों और MSME के निवेश को प्रोटसाहित करना है केंदर सरकार की इस पहल से 35,000,000 लोगों को रोजगार में लगा ऐसी उम्मीद जताई गई है आत्म निर्भर भारत अभ्यान प्रोटसान पेकेज के तहट युवाओं गरीब और किसानों को आए दूगनी करने के लिए कंदर सरकार ने ये कदम उठाया है सरकार चाहती है कि किसानों के आए दूगनी हो दोस्तों अब आपको बताते हैं कि इस योजना के लिए कौन आविदन कर सकता है आप क्या इसके लिए एलिजिबल है और कितना लोन आपको मिलेगा उसके ब्यासदर क्या होगी HIDF योजना के तहट किसान उत्पादक संग्ठन यानि कि FPO, MSME, Section 8 के तहट आने वाली कंपनिया निजी कंपनिया और निजी उध्यमी आविदन कर सकते हैं जितना पैसा Dairy Project पर खर्च होगा उसका 90% पैसा आपको बैंक से लोन मिलेगा आपको सिर्फ 10% पैसा ही खर्च करना है मान लिजे आपका Dairy Project 10,00,00 रुपे का है तो आपको 9,00,00 रुपे बैंक से मिलेंगे और आपको सिर्फ 1,00,00 रुपे खर्च करना है और इस लोन पर आपको सिर्फ 3% ब्यास देना होगा मूल कर्ज 2 साल में चुकाना होगा जबकि लोन का पुनर भण है वो 6 साल में आप कर सकते हैं यानि कि लंबा चोड़ा पीरिड आपके पास रहेगा इस लोन को चुकाने के लिए इसका मतलब यह है कि आप 2 साल में लोन चुका कर इसे 6 साल तक फिर से मनजूर करवा सकते हैं दोस्तो इस प्रोजेक्ट में अधिक्तम 25 लाख रुपे का लोन आपको मिल सकता है दोस्तो के अंधर सरकार ने साड़े 700 करोड रुपे के क्रेडिट गारंटी फंड की स्थापना की है इसका प्रबंधन नाबाड कर रहा है दोस्तो क्रेडिट गारंटी केवल उन मनजूर परियोजनाओं के लिए दी जाएगी जो MSME की तहत परिभाशित होंगी कर्जदार को क्रेडिट सुविधा पर 25% तक कावरिज गारंटी दी जाएगी जो की एक अच्छी पहल है सरकार की तरफ से आप इसका फाइदा उठा सकते हैं दोस्तो अब आपको बताते हैं इस योजना में कौन सी यूनिट लगाने के लिए आपको लोन मिदेगा यूनिट के लिए आपको लोन मिलेगा यानि कि आप दूद से मिल्क पाउडर बनाना चाहते हैं तो इसके लिए आपको लोन मिलेगा आइसक्रीम बनाने के लिए भी आपको यूनिट लगाने के लिए लोन मिलेगा आप अपने दूद से आईस क्रीम बना कर बेच सकते हैं इसके लिए भी आपको लोन मिलेगा अल्ट्रा हाई टेंपरेचर UHT टेट्रा पेकेजिंग सुईधाओं के साथ दूद प्रोसेसिंग यूनिट है मिल्क प्रोसेसिंग यूनिट है उसके लिए आपको लोन मिलेगा यानि कि आप अल्ट्रा हाई टेंपरेचर टेट्रा पेकेजिंग सुईधा के साथ मिल्क प्रोसेसिंग यूनिट भी लगा सकते हैं इसके लिए आपको लोन मिलेगा 90% तक इसकी लागत का लोन आपको मिलेगा आपको सिर्फ दस प्रतिशत पैसा अपनी जेब से लगाना होगा फ्लेवर्ड मिल्क निर्मान यूनिट इसके लिए भी आपको पैसा मिलेगा लोन मिलेगा मठा पाउडर निर्मान यूनिट इसके लिए भी आपको लोन मिल सकता है और कई प्रकार के जो Meat Processing Unit है उसके लिए भी सरकार आर्थिक तोर पर आपको मदद देगी अगर आप अपने दूद से पनीर बनाना चाहते हैं तो पनीर निर्मान यूनिट के लिए भी आपको लोन मिलेगा दोस्तों ये तो बात हुई कि किन किन प्रोजेक्ट के लिए आपको लोन मिलेगा अब आपको बताते हैं कि आवेदन करने की प्रक्रिया क्या है Animal Husbandry Infrastructure Development Fund यानि की AHIDF के तहट डेरी उध्योक के लिए लोन मिलता है और इसके लिए सबसे पहले उध्यमी मित्र पॉर्टल है उस पर आपको जाना होगा उध्यमी मित्रा पॉर्टल पर आपको जाकर वहां पर रजिस्ट्रेशन करना होगा और इसकी वेबसाइट आपको बताते हैं उध्यमी मित्रा डॉर्ट इन ये वेबसाइट है इस पर जाकर आप रजिस्ट्रेशन करवाएं सबसे पहले ये पहला चरण है रजिस्ट्रेशन के बाद बाकी की आवेदन प्रक्रिया आप शुरू कर सकते हैं जब आप रजिस्ट्रेशन कर देते हैं तो आपके लिए आवेदन प्रक्रिया शुरू करने का पेज है वो खुल जाता है और यहां पर आपको लोन के लिए अप्लाई करना होगा और इससे आपको लोन मिलेगा जब आप आवेदन कर देते हैं तो इसके बाद पशुपालन विभाग आपके एप्लिकेशन की चानबीन करेगा और पशुपालन भी भाग से मंजूरी मिनने के बाद बेंक है उसके पास आपकी application जाएगी और उसके बाद बेंक आपके लोन को मंजूरी देगा पशुपालन और सरिंचना विकास निधियोजना का मकसद क्या है? इस योजना का मकसद देश में बढ़ रहे कोपोशन को खत्म करना है पशुपालकों के लिए सस्ते रेट पर चारा की विवस्था करवाना है और पशुपालकों को डेरी उध्योग में उचित मुल्य अपलब्द करवाना है और साथ ही उनको उध्यमी पनाना एक मकसद है दोस्तो भारत में डेरी उत्पादों का अंतिम मुल्य की लगभग पचास से साथ प्रतिशत राशी यानि की पैसा ही किसानों के पास आता है इस योजना से डेरी शित्र का विस्तार होगा इसे किसानों की आए बढ़ेगी एच आईडियफ में निवेश प्रोचाहन से ना सिर गुना निवेश का लाब होगा बलकि एक किसानों को भी प्रोचाहित करेगा निवेश बढ़ाने के लिए ताकि डेरी उत्पादन बढ़ सके और उनकी आए में बढ़ोतरी हो एच आईडियफ की इस परियोजना से प्रतेक्ष और प्रतेक्ष तोर पर 35 लाख लोगों को रोजगार मिलेगा ये दावा किया गया है साथ ही डेरी और पशुचारा जो यूनिट है उसमें निजी कारोबारियों और MSME के निवेश को भी प्रोचसाहन मिलेगा ऐसा अनुमान है तो दोस्तों ये जो सरकार की नई स्कीम है ये आपके लिए एक नया मौका है आप बिजनसमें बन सकते हैं डेरी के काम्याब बिजनसमें बन सकते हैं आप इस चोजना का लाब उठाकर अपना कारोबार शुरू कर सकते हैं और इसके लिए आपको 90% लोन मिलेगा जो की ब्राइट है तो दोस्तों ऐसे ही आइडियाज को जानने के लिए आप फ्रीडम फार्मिंग हिंदी चैनल को सब्सक्राइब कर लिए और साथ ही नएनी टेकनिक सिखने के लिए खेती की नएने तरीके सिखने के लिए बिजनस के तरीके सिखने के लिए बिजनस को जानने के लिए और personal finance को कैसे आप ज़्यादा बहतर तरीके से use करें उसको अपने पैसे को कैसे ज़्यादा बढ़ा सकते हैं अच्छे तरीके से उसको अगर आपको जाना है तो आप freedom app डाउनलोड कर लिजे freedom app डाउनलोड करने के लिए आपको करना सिर्फ इतना है कि आपको इस वीडि झाल